आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Why do we call green plants as producers? पूछा गया है कि green plants को हम लोग प्रोड्यूसर्स के नाम से क्यों बुलाते हैं। तो बेसिकली green plants जो होते हैं ये ऐसे, अ, ऑर्गेनिजम्स होते हैं या फिर ये ऐसे प्लांट्स होते हैं जो कि एक लौता फोटोसिंथेसिस कर पाते हैं। और फोटोसिंथेसिस का मतलब क्या होता है कि ये लोग डायरेक्टली जो सनलाइट होता है उसको यूज करते हैं और साथ ही साथ यहाँ पे वाटर का यूज करते हैं और जो कार्बन डाइऑक्साइड होता है उसको भी यूज करते हैं, जिससे कि वो अपना फूड जो है वो बिल्टअप करते हैं या फिर प्रोड्यूस करते हैं। और यही फूड जो है जो कि वो खुद से बनाते हैं वो यूटिलाइज किया जाता है उनके बॉडी में। तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो सिर्फ प्लांट ही होते हैं जो कि फोटोसिंथेसिस करने के एबल रहते हैं, क्योंकि प्लांट्स में क्या पाया जाता है तो प्लांट्स में पाया जाता है क्लोरोफिल, और इसी वजह से प्लांट को प्रोड्यूसर्स कहा जाता है, क्योंकि प्लांट्स के सिवा यहाँ पे पूरे जो वर्ल्ड में अगर हम लोग कहें तो ऐसा कोई ऑर्गेनिज्म नहीं है जो कि यहाँ पे प्रोड्यूस कर सकता है अपना ओन फूड। इसी हिसाब से जो कि फोटोसिंथेसिस का एक्टिविटी है वो प्लांट में होने की वजह से और फूड खुद का खुद प्रोड्यूस करने की वजह से प्लांट को ऑटोट्रॉप्स भी कहा जाता है और साथ ही साथ इनको प्रोड्यूसर्स के नाम से भी जाना जाता है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।